अध्यात्म गाथा के इस नए वीडियो में आप सबी दोस्तों का बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तों आज का राशीफर शुरू करते हैं पर उससे पहले अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप हमारे यूट्यूब चैनल अध्यात्म गाथा को सब्सक्राइब करें और लेटस्ट अपटेट के लिए बैल आइकन को जरूर दबाएं सबसे पहले बात करेंगे मेश राशी के बारे में आज चंदर्मा आपके पथम लगन भाव में मंगल के साथ विराजमान है आज आपके लिए ये समय विवेक और चुतुराई से काम लेने का है आपके पिछले कुछ समय से रुके हुए वो अटके हुए काम बोरे होंगे संतान के करियर और शिक्षा से समंदित किसी समस्या का भी समधा निकलेगा अगर कोई वहान खरीदने की योजनम ना रहे हैं तो ये समय आपके लिए अतियुत्तम है विर्शब राशी नए लोगों से मुलकात होने से आपको लाब होगा और आपका आर्थिक पक्ष मजबूत होगा आपके विवहार की लोग सरहना करेंगे और आपके सभी काम आज पुरे होंगे आज आपकी सेट ठीक रहेगी नापत्ते जीवन में भी मधूरता बनी रहेगी इसलिए जोखिम लेने से बचे अचानक आपको आज यात्रा पर जाना पड़ सकता है किसी मित्र से मतबेत दूर होंगे समय पर आप अपना कारे पूरा कर पाएंगे जोखिम ना ले आर्थिक सिती ठीक रहेगी मित्वन राशी समाज में परतिष्ठा बढ़ेगी मित्रों से लाब होगा और उनके पीछे धन भी खर्च होगा खुबसूरत जगा पर प्रेटन का आयोजन पूरे दिन को आननद में मना देगा अगर आप जीवन साथी की तलाश में हैं तो आज का दिन उसके लिए बहुत उनकूर है आप पत्नी और बेटे के साथ अधिक जुड़े होने से विवाई जीवन में मिठास का अनभव करेंगे करक राशी आज आप कई परकार की गतिविधियों में व्यस्त रहेंगे ता समाजिक दायरा भी बढ़ेगा लोगों की बातों की परभा ना करके स्वय के कारियों पर ध्यान केंदर तक न नई उपलब्धियां हासिल करवाएगा धार में कारियों में भी आपका योगदान रहेगा सिंग राशी आज का दिन ठीक रहेगा व्यवसाई में अच्छे लाब की संभावना है नोकरी पेशा लोगों की पदोनुती हो सकती है आर्थिक सित्ती ठीक रहेगी कारोबार में साजे धारों के कारण दिकते हो सकती है जीवन शात्ती का सहयोग मिलेगा चात्रों को घंभीरता से विचार कर अपनी पढ़ाई आगे बढ़ाने की जुरुरत है धन का लाब होगा कर्ष की रकम वापस मिलेगी मान सम्मान में बढ़ोतरी होगी कण्या राशी आज आपका सकरात्मक दिश्टिकोन आपको किसी भी प्रस्तिती में उर्जावान वमानसिक रूप से मजबूत बना कर रखेगा अगर पुष्टैनी प्रॉपटे समंधी कोई वाद विवाद चल रहा है तो उसे हल करने के लिए आज का दिन बहुत ही उत्तम है तुला राशी आज चंदर्मा आपके सब्तम जयभाग में मंगल के साथ विराजमान है आज आपके जीवन में कुछ समय से चल रही स्वासे समंधी परिशानी में अज बेहतर सुधार महसूस होगा तथा आप पुना अपनी उज़ा को समेट कर रुके हुए महतवून कारें को निप्टाने में ध्यान को किंद्रत करेंगे परिवार का सहियोग भी आपके आतमेश्वास को और अधिक पढ़ाएगा विश्चिक राशी आज आपका दिन भाग दोड से भरा रहेगा आपके घर में धार्मिक आयोजन हो सकते हैं आज खर्ज ज्यादा होगा निवेश लाबदाय करेगा समाजिक कारे करेंगे व्यफसाय में सफलता मिलेगी किसी खास व्यक्ति से मुलाकात हो सकती है द्यार्थियों को लाब होगा युवाओं को करिये के शित्र में सफलता मिलेगी धनुराशी आज अगर घर या व्यफसाय सम्मंधी स्थान परिवर्दन की कोई योजना बन रही है तो आज उस योजना को कारे रूप में परनित करने का उचित समय है आर्थिक स्थिती भेतर रहेगी आज काफी समय से रुके हुए व्यक्तित कारें को पूरा करने में भी समय व्यतित होगा मकर राशी आज अंदरमा आपके चितुर्थ मात्रभाव में मंगल के साथ विराजमान है आप उच समय से आपने व्यक्तित्व को निखारने के लिए काफी महनत कर रहे हैं और इसका आपको उजित परिणाम भी हासिल हो रहा है आज आप भी धार्मी को अध्यात्मी गतिविधियों में अपना विशेश योगदान देंगे अगर कोई प्रॉपर्टी समंधी रुका हुआ काम है तो वो भी पूरा हो सकता है कुम्भराशी आज आपका मन चिंता मुक्त होने से रहत महसूस करेगा और आपका उत्सावी बढ़ेगा बड़ों और दोस्तों से लाब की उमीद है छात्रों का दिन शानदा रहेगा आज आपके करियर को लेकर आपको मौका मिल सकता है व्यवसाय से जुड़ी कोई अच्छी ख़बर मिलेगी कारेस्तल पर आपकी सरहना होगी नोकरी पेशा का ट्रांसफर हो सकता है मीन राशी आप जोखिम लेंगे तो सफलता मिल सकती है अपने गुस्से पर नियंतर रखने की जरूरत है खान पान में सावधानी वरते परिवार में खुश्नुमा माहोल रहेगा जीवन साथी के साथ रिष्टे बहतर हो सकेंगे आज आप यात्रा पर जा सकते हैं खर्च ज्यादा हो सकता है तो दोस्तों कैसा लगा आपको हमारा ये वीडियो हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और इसी तरह की और अधिक जानकारियों से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लेटर सब्टेट के लिए बेल आइकॉन दबाएं